नमस्कार मित्रों, oli की NTSE सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम VENN DIAGRAMS अर्थात वेन आरेख के परीक्षा में आए हुए प्रश्नों को देखेंगे। यह VENN डायग्राम का जो टॉपिक है, यह इससे अक्सर चार से पाँच प्रश्न आते हैं, तो इन्हें आप बहुत से अंकों के रूप में देख सकते हैं। और दोस्तों, ये बहुत आसान होते हैं यदि आप इसे एक बार समझ लें तो। तो ऐसे प्रश्न परीक्षा में छूटने नहीं चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न यह है कि नीचे दी गई आकृति में वृत्त यानी जो सर्कल है वह गेहूँ को, त्रिभुज यानी ट्रायंगल गन्ना को, आयत यानी रेक्टेंगल चावल को तथा वर्ग यानी स्क्वायर बाजरा को दर्शाता है। आकृति को ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और प्रश्नों के उत्तर दें। तो दोस्तों, पहले जो प्रश्न में दी गई इंफॉर्मेशन यानी जो भी इसकी व्याख्या की गई है, हम उसे पहले समझते हैं। जो वृत्त जो है, जो आयत है, वह चावल को दर्शा रहा है। इसे मैं आर के का नाम दे देती हूँ ताकि आगे मैं जब भी बात करूँ तो मैं आर से इसे कहकर पुकार सकूँ। जो त्रिकोण है वह गन्ना को दर्शाता है, इसे मैं एस नाम दे देती हूँ। जो गेहूँ है वह वृत्त से दर्शाया गया है, इसे मैं डब्लू नाम दे रही हूँ। और जो बाजरा है वह वर्ग से दर्शाया गया है, इसे मैं बी नाम दे रही हूँ। तो दोस्तों, प्रश्न की इंफॉर्मेशन जो थी या फिर जो भी इसमें दिया गया है वह हमने देख लिया है कि चावल जो है वह आयात से, जिसे हमने आर नाम दिया है, त्रिभुज गन्ना एस, गेहूँ वृत्त डब्लू और बाजरा वर्ग बी। तो आइए प्रश्न देखते हैं। तो दोस्तों, हमारा पहला प्रश्न यह है कि किस स्थान में चारों प्रकार के फसल की खेती होती है। यह हमारे विकल्प हैं। यह जो पिछली वाली स्लाइड है ये मैंने यहाँ पे फिर से रखा है ताकि आप इसे देख के उत्तर दे सकें। तो यहाँ पर हमें यह देखना है कि कौन सा ऐसा स्थान है जिसमें चारों की खेती होती है। तो दोस्तों, यह आपको यह देखना है कि जो आयत, त्रिभुज, वृत्त और ये जो वर्ग हैं, इनका कॉमन क्षेत्रफल यानी एरिया क्या है। तो दोस्तों, जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ यह ये वाला एरिया है, क्योंकि यह क्षेत्रफल त्रिभुज, आयत, वर्ग और वृत्त सभी में आता है, यानी इस स्थान में चारों प्रकार के फसल की खेती होती है। तो दोस्तों, हमारा सही उत्तर सी छह है। दोस्तों, आपने देखा कि इस प्रश्न को हल कैसे करना है। आपको पता है कि कौन सा क्षेत्रफल क्या दर्शाता है। आपको उस हिसाब से प्रश्न को पढ़ना है और उस क्षेत्रफल को देखना है। उसमें जो अंक लिखे गए हैं वो यह दर्शाते हैं कि किस स्थान में ऐसे क्या खेती हो रही है। तो दोस्तों, यह प्रश्न तो हल हो गया। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि किस स्थान में बाजरा और चावल दोनों होते हैं। यह हमारे विकल्प हैं। तो आइए देखते हैं। आयत जो है वह चावल अर्थात आर का क्षेत्रफल है और वर्ग जो है वो बाजरा का क्षेत्रफल है। तो दोस्तों, जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ, यह जो अंक छः है यह दोनों का कॉमन क्षेत्रफल है, यानी यह दोनों में आता है, और यह जो अंक तीन है यह भी आयत और वर्ग दोनों में आता है। तो उत्तर जो हमारा होगा वह छः और तीन होगा, क्योंकि यही अंक हैं जो इन दोनों का कॉमन यानी वैसा क्षेत्रफल जो दोनों में आता है वह रिप्रेजेंट यानी डिनोट कर रहे हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि कौन से स्थान में गन्ना तथा बाजरा दोनों होते हैं। तो गन्ना जो है वह त्रिभुज है और बाजरा वर्ग। तो त्रिभुज और वर्ग का जो दोनों में जो कॉमन क्षेत्रफल है हमें उसे देखना है। तो जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ अंक आठ जो है वह त्रिभुज और वर्ग दोनों में आ रहा है और अंक छः जो है वह भी त्रिभुज और वर्ग दोनों में आ रहा है। तो हमारा सही उत्तर बी अर्थात आठ और छः होगा, क्योंकि यही क्षेत्रफल हैं जो इन दोनों की फसलों की खेती को दर्शा रहे हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि कौन से स्थान में केवल चावल होते हैं। तो यह देखना है कि चावल जो है वह आयत से दर्शाया गया है, तो उत्तर जो है वह एक होगा, क्योंकि यह केवल चावल दर्शा रहा है। तो हमारा सही उत्तर सी अर्थात एक है। यह तो काफी आसान था। हमारा अगला प्रश्न है कि कौन से स्थान में सिर्फ गेहूं की फसल होती है? और हमारे विकल्प यह है, गेहूं जो है वह वृत्त से दर्शाया गया है, तो केवल गेहूं वह क्षेत्रफल होगा जिसमें बाकी तीनों फसलों की खेती नहीं होती है। तो दोस्तों, यदि आपको दिख रहा हो तो यह जो अंक चार है ये ऐसे क्षेत्रफल में है जिसमें बाकी तीनों के फसलों की खेती नहीं होती है। तो हमारा सही उत्तर बी अर्थात चार हो जाएगा। दोस्तों, आशा है अब आपको Venn diagrams समझ में आ रहे होंगे। आइए एक और प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित आकृति में बड़ी त्रिकोण लेखक दर्शाता है, आयत कवि दर्शाता है, छोटी त्रिकोण नाटककार दर्शाता है एवं वृत्त निबंधकार दर्शाता है। आकृति में का अध्ययन करना है और हमें प्रश्नों का उत्तर देना है। दोस्तों, पहले हम यह आकृति समझते हैं। जो आयत है वह कवि को दर्शाता है, जो छोटी त्रिकोण है वह नाटककार को दर्शाता है, जो बड़ी त्रिकोण है वह लेखक को दर्शाता है और जो वृत्त है वह निबंधकार को दर्शाता है। तो आइए प्रश्न देखते हैं। हमारा प्रश्न यह है कि कौन सी संख्या उन कवियों को दर्शाती है जो निबंधकार, लेखककार और नाटककार भी हैं। हमारे विकल्प यह हैं। तो दोस्तों, पहले यह देखते हैं कि कवियों को कौन दर्शाता है, वह आयत है। और हमें उन कवियों की संख्या को देखना है जो निबंधकार, लेखककार और नाटककार भी हैं, अर्थात जो चारों प्रकार के लोगों में आते हैं। तो हमें यह देखना है कि इन चारों का कॉमन क्षेत्रफल यानी ऐसा क्षेत्रफल जो सभी में आता है वह कौन सा है। तो दोस्तों, जहां तक मैं देख पा रही हूँ, ऐसा क्षेत्रफल जो है वह संख्या छह से दर्शाया गया है। तो हमारा सही उत्तर सी अर्थात छह हो जाएगा। दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न यह है कि कौन सी संख्या उन नाटककारों को दर्शाती है जो निबंधकार नहीं हैं। हमारे विकल्प इस प्रकार हैं। तो दोस्तों, नाटककारों को कौन दर्शाता है? वह छोटी त्रिकोण है। तो हमें ऐसी क्षेत्रफल को देखना है जो निबंधकार नहीं है। निबंधकार वृत्त से दर्शाया गया है। तो दोस्तों, अभी तक आपको समझ में आ गया होगा कि जो संख्या आठ है वह छोटी त्रिकोण के वैसे क्षेत्रफल को दर्शा रहा है जो वृत्त में नहीं आता है, और वृत्त के किसको दर्शाता है? निबंधकार को। तो हमारा सही उत्तर अर्थात वह नाटककार जो निबंधकार नहीं है, वह उत्तर हमारा ए अर्थात आठ हो जाएगा।
दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न यह है कि कौन सी संख्या केवल लेखकों को दर्शाती है, जो ना कवि हैं, ना नाटककार और ना ही निबंधकार। हमारे विकल्प इस प्रकार हैं। तो यदि हम आकृति को देखें तो जो बड़ी त्रिकोण है वह लेखक को दर्शा रही है, तो हमें ऐसे क्षेत्रफल को ढूंढना है जो बड़ी त्रिकोण का तो भाग हो, किंतु ना ही आयत, ना ही वृत्त और ना ही छोटी त्रिकोण का भाग हो। तो दोस्तों, ऐसा क्षेत्रफल तो मुझे दो दिख रहे हैं। एक संख्या एक के द्वारा दर्शाया गया क्षेत्रफल, यह केवल बड़ी त्रिकोण का भाग है, और दूसरा संख्या तीन के द्वारा दर्शाया गया क्षेत्रफल। तो दोस्तों, हमारा सही उत्तर जो है वह तीन और एक हो जाएगा, क्योंकि यह उन क्षेत्रफलों को दर्शाता है जो ना ही नाटककार है, ना ही निबंधकार और ना ही कवि। तो दोस्तों, हमने VENN diagram के कुछ आसान से प्रश्न देखे हैं। इसके और भी तरह के प्रश्न होते हैं जिन्हें, जिनमें आपको कुछ जोड़ या घटाव करना होता है। तो दोस्तों, यह आपके सबसे बेसिक प्रश्न थे और यह परीक्षा में ऐसे ही प्रश्न आते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मैं इस उम्मीद के साथ आपसे विदा लेती हूँ कि oli को आपका समर्थन मिलता रहेगा।